स्वागत है आप सभी का मेरा यूट्यूब चैनल पर। तो आज लेकर आए हैं tips एंड ट्रिक लेकर आए हैं। तो आज का वीडियो बहुत ही यूजफुल है। तो चलिए पहला टिप देख लेते हैं। तो देखिए इस तरह का जो मेन डोर होता है उसके नीचे देखिए देखिए इतना गैप रहता है। तो गर्मियों में क्या होता है कि छोटे छोटे जो कीड़े मकोड़े होते हैं वो घुसने का बहुत चांस रहता है। तो आप क्या कर सकते हैं, देखिए घर में जो इस तरह का टेप होता है चौड़ा वाला, उसको आप नीचे लगा सकते हैं। ऑनलाइन भी इस तरह से डोर में लगाने के लिए आ, मिलता है आ, इस तरह का टेप। तो आप वो ना लेकर आप इससे भी कर सकते हैं, वही काम करता है देखिए। और हर घर में इस तरह का टेप रहता ही है, तो आप इससे भी जो छोटे छोटे कीड़े मकोड़े होते हैं उसको आप रोक सकते हैं। देखिए इस तरह से लगा के एकदम नीचे पूरा ज़मीन से टच होना चाहिए, इस तरह से टेप को लगाइए। देखिए तो जो छोटे छोटे कीड़े होते हैं वो अंदर नहीं आ पाएँगे। देखिए तो चलिए देख लेते हैं दूसरा tips. तो देखिए गर्मियों में देखिए बच्चों को इस तरह से हम लोग जूस वगैरह या ठंडा कोल्ड ड्रिंक वगैरह दे देते हैं। देखिए इस तरह से स्ट्रो डालकर बच्चे क्या करते हैं, टीवी देखते या मोबाइल देखते इधर खेलते खेलते वो लोग पीते हैं, तो कभी ना कभी वो लोग गिरा ही देते हैं बिस्तर में, सोफ़ा में, मतलब गिर जाता है। और देख देखते हैं कि तुरंत चींटी हो जाता है या अच्छा नहीं लगता है यहाँ वहाँ, मतलब मीठा चीज़ गिर जाता है तो तुरंत चींटी आ जाता है। उसके लिए आप क्या कर सकते हैं, देखिए इस तरह से जो पॉलीथीन होता है, साफ पॉलीथीन लीजिएगा, इस तरह से आप उसको गोल आकार में काट लीजिएगा। देखिए इस तरह से गोल आकार में काट लेंगे। इसके बाद उसको देखिए जितना बड़ा गिलास है उससे थोड़ा सा बड़ा ही काटिएगा। इसके बाद हम लोग गिलास के ऊपर इसको लगाएंगे। लगाने के बाद आपको एक रबड़ बैंड का ज़रूरत पड़ेगा। रबड़ बैंड से उसके ऊपर से लगा देंगे। देखिए इस तरह से लगाने के बाद रबड़ बैंड लगाएंगे। इसके बाद स्ट्रॉ ऊपर से डालेंगे। तो बच्चे खेलते खेलते भी अगर पिएंगे तो आप जो भी पी रहे हैं वो नहीं गिरेगा। देखिए इस तरह से। तो ये टिप आपको कैसे लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और पसंद आ रहा है वीडियो तो आप ज़रूर से लाइक कीजिए वीडियो को। और पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए देख लेते हैं तीसरा टिप्स। देखिए इस तरह से हम लोग आलू छिलते हैं, इसके बाद छिलका को फेंक देते हैं। छिलका भी बहुत उसका काम आता है। तो अभी जब भी देखिए इस तरह से आलू छिले तो उसको यूज में लाइएगा। कभी कभी क्या होता है कोलिन वगैरह ख़त्म हो जाता है तो शीशे या फिर आईना साफ़ करने का करने में बहुत आ, काम आता है इस तरह से। या फिर आप इस तरह से थोड़ा सा ग्रेट कर लीजिए आलू को। इसके बाद आप उसको उसका उसका रस चाहिए, रस से बहुत अच्छा साफ़ होता है। इसके बाद आप सूती कपड़ा ले लीजिए, सूती कपड़ा में आप उसको बांध लीजिए। इसके बाद आपको जहाँ भी साफ़ करना है, जैसा आपका जो आईना हुआ या फिर गैस चूल्हा हुआ, या फिर आपका जो डाइनिंग टेबल में कांच लगे रहता है उसको भी बहुत अच्छे से साफ़ कर सकते हैं। बहुत जितना भी कांच का जो चीज़ लगे रहता है उसको आप बहुत अच्छे से साफ़ कर सकते हैं। जैसे कि स्लाइड वाला खिड़की होता है जो उसमें लगे रहता है कांच, उसको भी आप बहुत आराम से साफ़ कर सकते हैं। देखिए इस तरह से रगड़ने के बाद आप भीगा कपड़ा से आप उसको पोंछ दीजिए। पोंछने के बाद देखिए आप कोलिन से भी अच्छा काम करता है, आलू का रस बहुत अच्छा साफ़ हो जाता है। तो एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिए। इस तरह से देखिए साफ़ करके भी आपको दिखा रहे हैं। देखिए कितना अच्छा से साफ़ हो जाता है। ना शैम्पू, साबुन या डिटर्जेंट का कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगा आपको, सिर्फ आलू से आलू से रगड़ सकते हैं। देखिए ये आईना है, देखिए आईना का भी देखिए इस तरह से आप रगड़ लीजिए। इसके बाद भीगा कपड़ा से उसको पोंछ दीजिए, बहुत अच्छे से साफ़ हो जाता है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, देख लेते हैं चौथा टिप्स। तो देखिए इस तरह का जो टी शर्ट होता है पुराना वाला, उसको आप रीयूज कर सकते हैं। तो क्या करेंगे इसको देखिए, ये जो हाथ है उसको आ, अंदर कर देते हैं इसको। इसके बाद दोनों साइड इसको आ, अंदर कर लेंगे। इसके बाद इसको क्या करेंगे, जो अभी गर्मी में सभी घर में मटका रहता है, मटके को हम लोग देखिए इस तरह से गमछी या किसी टॉवल से लपेट देते हैं। तो उसके जगह आप ये जो टी शर्ट है उसको आप अच्छे से भिंगा के उसमें लगा सकते हैं। देखिए दिखने में भी अच्छा लगेगा और आपको बार-बार जो टॉवल आपका जो खुल जाता है उसमें ये प्रॉब्लम नहीं आएगा। तो देखिए आप इस तरह से भिंगा लीजिए टी शर्ट को और ऊपर से इस तरह से पहना दीजिए, उसमें पूरा देखिए इस तरह से चिपक जाएगा अच्छे से और इधर उधर भी नहीं होगा। और आप जब भी थोड़ा सा सूखेगा टी शर्ट तो उसमें थोड़ा सा पानी छिटकते रहिएगा, तो आपका जो मटका का पानी बहुत ठंडा रहेगा और आपका जो पुराना टी शर्ट है वो भी रीयूज हो जाएगा। तो चलिए देख लेते हैं पांचवा टिप। तो देखिए इस तरह से बहुत सारा गुड़ रहता है, तो ज़्यादा दिन इस तरह से रखे रखे वो मेल्ट होने लगता है या फिर एक दूसरे में पूरा चिपक जाता है। तो उससे बचने के लिए आप क्या कर सकते हैं, आप न्यूज़पेपर ले लीजिए जो उसको आप फाड़ के रख सकते हैं, या इस तरह का जो पेज होता है उसको भी। तो इस तरह से देखिए गोल गोल आप कर लीजिए रफली इस तरह से फाड़ के। इसके बाद आप ज़्यादा गुड़ है तो उससे ज़्यादा इस तरह से बना लीजिए। इसके बाद गुड़ में दबा दीजिए, जितना भी वो जो मॉइस्चर हो जाता है वो ख़त्म हो जाएगा और एक दूसरे में चिपकेगा नहीं और गलेगा भी नहीं। देखिए इस तरह से आप पूरे डब जो डब्बे में पूरा आप घुसा दीजिए। इस तरह से रखने से आपका जो गुड़ है मेल्ट नहीं होगा, लंबे समय तक आपका गुड़ बहुत अच्छा रहेगा और यूज कर पाएंगे अच्छे से। देखिए ख़राब नहीं होंगे। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। यूज़फुल लगता है तो आपको ज़रूर से वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए फैमिली एंड फ्रेंड में।